आदेने पेंका गांदी जी आदेनी मुक्हमंत्री अशोग गैलोज जी हमारी अद्धिक्ष लूटास्रा साहब विदानसभाकी अद्धिक्ष ईपि जोशी जी हमारे प्रभारी रन्नावा साहब अब ये आपके बीच में भाशन दे रहें थी हमारी छेतरी विधायक और मंत्री मंत्रा जी दी। आदरनिये प्रेंका जी का दोसा आने पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ प्रेंका जी आज यहाँ पर आई हैं हमको संदेश देने के लिए और राजिस्थान के अंदर जो चुनाव होने वाले हैं किन मुद्दों पर हम आगे बढ़ रहे हैं हमारी पर्टी की सोच क्या है और किन मुद्दों को लेकर हमारी पर्टी हमारा संग्ठन आने वाले चुनाव को जीतने जा रहा है किन मुद्दों को रिखांकित करना है इस पर आदरनिये प्रेंका जी हमारी आपको अपनी बात बताएंगी साथियों ये सिक्राय विधान सबाच्छेत, ये दोसाजिला, ये पूरा इलाका यहां के छेत के लोगों ने हमेशा से कॉंग्रेस पार्टी का साथ दिया है। हमारे हाथ की पैचान है, इस हाथ की पैचान को आपने हमेशा बरकरार रखा और हमेशा वोट और समर्थन दे कर हमको ताकत दी है। हमेशे शूप से किसानों को जो दिक्कदों का सामना करना पड़ रहा है, वो सिर्फ इसलिए करना पड़ रहा है कि केंद की सरकार बेद भाव की भावना से काम कर रही है। केंद की सरकार में 25 के 25 मंतरी भाचपा के हैं, पूर भहुमत की सरकार है, पदान मंतरी मोदी जी ने अजमेर में आकर राजिस्तान में एक नहीं दो दो बार कहा था कि ERCP की परियोजना को हम राष्ट परियोजना गोशित करेंगे। अब उनके मंतरी और सांचंव की सरकार सिर्फ कॉंगरेस की सरकार यहां पर है। चार प्रदेशों में चुनाव है मद्यप्रदेश में 36 गड़ में तेलंगाना में अभी प्रियंक्या जी और अधर राहूल गांदी जी तेलंगाना में थे एक दिन पहले वहाँ पर सब लोग मान चुके हैं कि कॉंग्रेस की लहर चल रही है प्रचंड बहुमत के सार हम तेल जेपी और पांच साल कांग्रेस इस परिपाटी को तोड़ना पड़ेगा बैनो भाईयों इस काम को आप लोग कर सकते हो दोसा जिला कर सकता है सिकराय के लोग कर सकते हैं और आप लोगों पर मैंसा मानता हूं कि मेरा एक विशेश अधिकार है इस छेट के लोगों ने इस समाजी करेंगी मैं भी यहां पर आपका पीच सांचत रहा और मुझे आदे प्रेंका जी मैं पहली बार यहां चुनावन ने आया 2004 में मेरी चुनावी सवा थी सोनिया गांदी जी विशेश सूप से यहां पर आई थी दौसा कॉलिज में हमारी सवा थी उनकी सवा से जो करना चाहता हूं क्योंकि दौसा की पहचान आज देश भर में कॉंग्रेस के मजबूत गड़ के नाम से हो गई है और आप लोगों का श्रेज आता है इसलिए आपकी जिम्मेदारे बढ़ गई है आपका दाई तो बढ़ गया है पूरा देश देख रहा है कि राजिस्थान ** लेकिन दुख परिशान इकठनाई में सीर्फ अपने सामिल होते हैं और यहां के ईभल के लोगों का वह इस जीवन में तो टूटने वाला नहीं है और मैं तो अगलेमें नहीं के दूँगा आपको वाधा कर जाता हूं और आज प्रियंका जीमारे भीच मैं आई है राहु के बीच में जो विकास हुआ है हमारे मंत्री जिले के दो दो तीन तीन मंत्री हैं विधायक हैं सबने मिलकर आपका विकास किया है आज हम उमीदाब से करते हैं कि सबा के बाद एक ऐसी लहरी जिले पुरे छेत्रिम होने चाहिए कि एक-एक सीट कॉंगेस पाड़ी जीत का जा अब तो महबत की चर्चा कल भी हो गई आज भी हम लोग कर रहे हैं महबत आपस में जोड़नी हैं सब लोगों को साथ लेकर चलना है और प्यंका जी आपके हर बार राजिस्तान बराने से कॉंग्रेस का वोट लगातार बढ़ता जा रहा है बादस्पा के लोग चिंतित हैं परेशान हैं घबराए होए हैं समझ में नहीं आ रहा किसको कहां पर टेकर दें वो सब लोग जानते हैं कि इस बार कॉंग्रेस मजबूती से चुनाव लड़े है सब एकता से चुनाव लड़ेंगे और भाजपा की जूट और पाखंड की राजनीत को समाब करने का जो शान की जनता हमेशा पलक पावड़े बिचाए चाहे सोनिया जी हो चाहे राहूल जी हो चाहे आप हो आपकी बात को हम लोग कभी इंकार करने वाले नहीं हैं आप आवान करके चले जाओ सारी की सारी सीट कॉंग्रेस पाटी की जोली में जाल कर देंगे यह मैं आपको जनता की साश्वा संदे सकता हूं आप सब इतनी भारी ताडाज में आएं आपका धन्यवाद करता हूं और एक बार क्योंकि हैं यह पूरा देश देख ले राजिस्थान की जनता दोसा की जनता कॉंग्रेस पार्टी के साथ है जोड़दार नारा लगाना हाथ खड़े करके दोनों कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिंड राम राम साथ कि मैं अब बहुत दी आदर के साथ